साधी सुधा जीवन की सफलता पती-पत्नी दोनों पर निर्भर करता है। दोनों की आपसी समझ एक दूसरे के प्रती प्यार और विश्वास पर है। हाला कि कई बार ऐसा होता है कि पती-पत्नी के बीच सही तालमेल नहीं होने से उनका रिस्ता तूट जाता है। आचारे चानक्य ने अपने नीती सास्त्र में सफल जीवन की नीतियों के साथ ग्रीहस्त जीवन से जुड़ी कई अहम बाते बताई है। अगर आप अपने लिए जीवन साथी की तालास कर रहे हैं तो चानक्य की नीती में दी गई कुछ बातों का विसेश तोर पर ध्यान रखें। जीवन साथी का चैन करते समय छोटी सी भूल भी जीवन भर दुख दे सकती है। आईए जानते हैं उन बातों को। नंबर एक सूरत नहीं बलकी सीरत देखिए। चानक्य के अनुसार चहरे की खुपसूरती को नहीं बलकी मन की खुपसूरती देखनी चाहिए। चानक्य के कहते हैं की ऐसा जरूरी नहीं है की जो बाहर से खुपसूरत दिखे वो असल में अच्छे हों। उनके अनुसार जो लोग वैक्ती के मन और उनके विचार को परक कर साधी करते हैं वे हमेशा खुस रहते हैं। नंबर दो धीरज होना जरूरी। आचारे चानक के कहते हैं की जिस वैक्ती में धीरज होता है वो सभी तरह की परिस्थिती को संभालने की छमता रखते हैं। वे कहते हैं की धैरवान वैक्ती परिस्थितियों को ठीक करने का सामर्थ रखता है। वो कहते हैं की साधी से पहले अपने जीवन साथी में धैर है या नहीं है ये भी देखना चाहिए। नमबर तीन दवाव में ना करे फैसला चानक के नीती के अनुसार जीवन साथी का चैन करते समय आपको किसी भी प्रकार का दवाव नहीं लेना चाहिए। यह पूरी जिन्दिगी का मामला है और इसलिए सोच समझ कर विचार करके ही फैसला ले। क्योंकि दवाव में लिया गया फैसले के बाद साधी मजबूरी बन जाती है और इसमें आपको बार बार समझोता करना पड़ता है। जै हिंद जै भारत।